नमस्कार प्यामन यादोर आप देख रहे हैं वीके नियूस सपा सत्ता में तो नहीं है लेकिन एश में कोई कभी नहीं आहिए आखिर नेता है मौस तो लेनी ही चाहिए बेशक उनके मुखिया खिलेश यादोर राम भक्तो पर सवाल उठाती लेकिन खुद के नेता क्या कर रहे हैं ये आप लोग भी देख लिजिए और सोचिए क्योंकि सपा नेता की जो खबर सामने आई है वो हैरान कर देने वाली है इसे देख कर आप भी चौक जाएंगे कि आखिर ये लोग कर क्या रहे हैं और ऐसे नेता कौन से जीवी हैं ये भी आप सोचिए जी हां आगरा में ताज महल के पास समाजवादी पार्टी के नेता राकेश अगरवाल के होटल में देवयबार कराय जा रहा था यही विदेशी यूतियों को ओन डिमांड बुलाय जाता था ये काम भीमा करता था वो पहले भी देवयबार के मामले में पकड़ा जा चुका है थाना तासकेंच पुलिस ने गुरुवार रात को होटल पर छापा मारा इस दोरान होटल से दो विदेशी यूतियां और पांच यूग पकड़े गए आरोपियों से पुस्तास में चौकाने वाले खुलासे हुए है आपको बताते हैं शुब रेजॉट में गुरुवार रात को पुलिस ने छापा मार कर उजेपिकस्तान के दो यूतियां और पांच यूगों को पकड़ लिया इनमें देवयबार के चर्चित एजेंट भीमा भी शामिल है पुस्तास में पता चला है कि भीमा ही विदेशी यूतियों को होटल में बुलाता था एसपी सिटी रोहन प्रमोद ने बताया कि पुस्तास में पता चला कि होटल में देवयबार कराया जा रहा था भीमा यूतियों को बुलाता था 15 दिन की बुकिंग होती थी यूतियों की फोटो ग्रहकों के वाटसेप पर भेजी जाती थी इसके बाद रेट टै हो जाता था ग्रहक जिस यूति को पसंद करते थे उसको ग्रहक के पास भेज दिया जाता था ये सब काम भीमा ही करता था जो विदेशी यूतिया पकड़ी गई है उनके पास वीजा ही नहीं है उनका वीजा खतम हो गया है उनके पास अधार कार्ड भी मिले है पुलिस की पुष्टास ने पता चला है कि ये होटल समाजवादी वैपार सभा के जिलादेश राकेश अगरवाल का है उनके सयोगी चिराग और सुन्दरम दे शाम मिल है तीनों मौके से फरार होगे उनकी तलाश की जा रही है जाच भी ये पता चला है कि होटल सपा नेता ही चला रहे थे उधर सपा जिलादेश राम गोपाल बेगल का कहना है कि राकेश अगरवाल के पास फिलाल पार्टी में कोई पद ही नहीं है अब भाई ये कह रहे हैं कि कोई पद तो नहीं है लेकिन काड़ी पर तो समाजवादी पार्टी का इस्टीकर जरूर लगा है खैर क अमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें वीके न्यूस